आपको बताते हैं, आतंकवाद पर एक बड़ा बयान आया है। प्रधानमंत्री narendra modi उधमपुर में और बाड़मेर में बोले, उससे पहले रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह बोले हैं। राजनाथ सिंह ने कहा है कि Pakistan अगर आतंकवाद का सहारा लेकर भारत को अस्थिर करने की कोशिश करेगा तो उसको कड़ा जवाब दिया जाएगा। इतना ही नहीं, मदद की भी पेशकश कर दी। राजनाथ सिंह ने कहा कि अगर Pakistan से आतंकवाद नहीं संभल रहा है तो भारत मदद करने के लिए तैयार है। चुनाव के मौसम में Pakistan पर आतंकवाद को लेकर मदद, राजनाथ सिंह इशारों इशारों में बड़ी बात कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं, सुनिए जरा।
Pakistan से यही अपेक्षा करता हूं कि आतंकवाद का सहारा लेकर यदि वह भारत को डिस्टेबलाइज करने की, अस्थिर करने की कोशिश करेंगे तो इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा।
हम्म।
आतंकवाद पर काबू पाए Pakistan. यदि Pakistan को लगता है कि वह आतंकवाद पर काबू पाने में असमर्थ हैं, नहीं कर सकते हैं, तो पड़ोसी देश भारत है, उसका भी सहयोग प्राप्त करना चाहते हो तो भारत का सहयोग प्राप्त करें। आतंकवाद को रोकने के लिए भारत सहयोग करने को तैयार है।
लेकिन वो तो कहते हैं कि आपने दरवाजे बंद कर दिए हैं।
या और दू, और दूसरी चीज, हमारे वह पड़ोसी देश हैं और यदि उनकी मंशा साफ है कि, कि आतंकवाद का सिलसिला बंद होना चाहिए तो अकेले प्रयत्न करें उसे समाप्त करें, या पड़ोसी देश भारत का सहयोग ले लें, दोनों मिलकर उसे समाप्त करें। क्यों नहीं समाप्त हो सकता? लेकिन ये अब उनकी मर्जी पर है। मैं एक सुझाव दे रहा हूं उनको।
हम्म। लेकिन रक्षा मंत्री के तौर पर आप, आपने तो कहा कि हम घुस के मारेंगे।
देखिए, आतंकवादियों को कम से कम यहाँ पर इस प्रकार की हरकत करने की इजाज़त हम नहीं देंगे भारत सीमा के अंदर, या बांध कर चलिए, चाहे उसके लिए जो भी करना पड़ेगा हम करेंगे।
और सीमा पार भी।
अब चलिए दे-, देखेंगे क्या होगा।
क्योंकि स-, अ, इंटरनेशनल एजेंसीज वगैरह सब यही कह रहे हैं कि, अ, जो, अ, मस्कुलर फॉरेन पॉलिसी और मस्कुलर डिफेंस पॉलिसी, मतलब अग्रेसिवनेस जो है बीजेपी में, अ, जैसे जैसे चुनाव करीब आ रहा है और भी एग्रेसिव होते जा रहे हैं आपके सबके बयान।
मैं समझता हूं कि चाहे भारतीय जनता पार्टी हो अथवा बीजेपी लेड एनडीए की गवर्नमेंट हो, मोदी जी की लीडरशिप की, हम लोगों का कभी भी कोई रोल एग्रेसिव नहीं रहा है, कोई भूमिका एग्रेसिव नहीं रही है। हम लोगों की भूमिका जब भी रही है, जिस भी मुद्दे को लेकर रही है, पूरी तरह से बैलेंस रही है।
राजनाथ सिंह खुलकर बात कर रहे हैं। इशारों ही इशारों में इसी पॉडकास्ट में राजनाथ सिंह ने कह दिया कि जम्मू कश्मीर का विकास देखकर वो दिन दूर नहीं जब पीओ के लोग भी, POK के लोग भी जम्मू कश्मीर के साथ आएंगे।